हेलो गाइस, कक्षा ग्यारहवीं के हिंदी का पेपर में हम पिछले वीडियो में आपको क्वेश्चन नंबर पंद्रह तक बता चुके हैं और अब इस वीडियो में हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सोलह से शुरुआत करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर सोलह से शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि आपने अगर हमारा अभी तक पिछला वीडियो नहीं देखे हैं दोनों, तो आप डिस्क्रिप्शन में उसको की लिंक आपको मिल जाएगी दोनों ही वीडियो की, वहाँ से आप वो पिछले दोनों वीडियो देख सकते हैं। तो इसके पहले हम दो पार्ट आपके इस पेपर के बना चुके हैं, तो अब ये तीसरा पार्ट है जिसको आप लिंक के माध्यम से देख सकते हैं या हमारे चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो के बारे में आपको पता चल सके, और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा दें और साथ ही साथ दोस्तों में शेयर करें। ये क्वेश्चन नंबर 16 से यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 16 से लगा के आपको ये क्वेश्चन नंबर 21 तक यहाँ पे नज़र आ रहे होंगे। और ये उसके बाद आपको जो क्वेश्चन नंबर 22 है यहाँ पे 22 और ये 23 24वां प्रश्न 25 तक यहाँ पे आपको नज़र आ रहे होंगे। उसी के बाद आपको यहाँ पे ये छब्बीसवें प्रश्न में अपठित गद्यांश है और ये नीचे प्रार्थना पत्र है यहाँ पे दिया हुआ सत्ताईसवें प्रश्न में। और उसके बाद जो अट्ठाईसवां प्रश्न है इसमें आपका ये निबंध लेखन है। तो एक में आपको सिर्फ क्या करना है, निबंध लिखना है और एक में रूपरेखा लिखनी है। तो ये आपका पेपर हो चुका। तो इस पेपर की तैयारी आप अच्छे से कर ले। ये हमने तीन पार्ट में आपको उपलब्ध कराया है। ये पेपर आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। ये एक मॉडल पेपर की तरह है आपके लिए। तो आप अगर इसकी तैयारी कर लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे अंक प्राप्त हो सकेंगे। तो वैसे ये जो पेपर है ये आपका 2019-20 का है, लेकिन आप इसकी तैयारी करेंगे तो आपको अच्छे नंबर आ सकते हैं। इसलिए आप इसको एक मॉडल पेपर समझ के यहाँ पे आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो पिछले दोनों वीडियो में इसी पेपर के हमने क्वेश्चन आपको दिखाए हैं। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में।